कर्नाटक में सरकार बने अभी हफ्ता भी नहीं बीता कि जेडीएस और कांग्रेस के बीच तकरार सामने आ रही है। कुमारस्वामी को सीएम पद के लिए 5 साल का समर्थन देने की बात कहने वाली कांग्रेस का कहना है कि हमने अभी तक कोई फैसला ही नहीं लिया। डिप्टी सीएम जी परमेश्वर ने कहा कि नफा और नुकसान को देखते हुए हम फैसला करेंगे। वहीं इस बयान से कर्नाटक में कांग्रेस और जेडीएस के बीच तालमेल में उभर रही दरारों के संकेत मिल रहे हैं। कर्नाटक में क्या पूरे 5 साल तक सीएम पद पर बने रहेंगे कुमारस्वामी? क्या जेडीएस और कांग्रेस करेगी कुर्सी की अदला बदली? क्या कांग्रेस पूरे 5 साल देगी स्वामी को समर्थन? ये सवाल कर्नाटक के डिप्टी सीएम और कांग्रेस नेता जी परमेश्वर के बयान के बाद खड़ा हो गया है। उन्होंने कहा है कि कुमारस्वामी 5 साल मुख्यमंत्री रहेंगे या 5 साल में हमारा भी कोई मुख्यमंत्री होगा, इसको लेकर अभी गठबंधन में बात होनी है। परमेश्वर ने कहा कि 5 साल तक कांग्रेस समर्थन देगी, इस पर अभी कोई फैसला नहीं लिया गया। दरअसल ये बयान उन्होंने तब दिया जब उनसे पूछा गया कि क्या कुमारस्वामी पूरे 5 साल मुख्यमंत्री रहेंगे, तो परमेश्वर ने कहा कि हमने उन तौर तरीकों पर अब तक चर्चा नहीं की है। चर्चा के बाद नफा और नुकसान को देखते हुए हम फैसला करेंगे। हमारा मुख्य ध्येय अच्छा प्रशासन देना है। जब कर्नाटक में दोनों पार्टियों ने दोस्ती का हाथ मिलाया था, उस समय कुमारस्वामी ने साफ कर दिया था कि वो सीएम की कुर्सी 5 साल से पहले नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने उन खबरों को भी खारिज कर दिया था जिसमें कहा गया था कि उनकी पार्टी अपने गठबंधन सहयोगी कांग्रेस के साथ 30-30 महीने के फॉर्मूले पर काम कर रही है। स्वामी तो सभी अटकलों को खारिज कर चुके हैं, लेकिन अब कांग्रेस की ओर से आ रहे बयानों ने न सिर्फ उनके सीएम बनने रहने पर प्रश्न चिन्ह लगा दिया है, बल्कि गठबंधन में तकरार के संकेत भी दे दिए हैं। DB Live की रिपोर्ट।